Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा है आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो रात के दो बज रहे हैं और आप सभी सोच रहे होंगे कि रात के दो बजे हम रसोई में क्या कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम पानी गर्म कर रहे थे, वो भी नमक वाला, क्योंकि आरोही की आज थोड़ी सी तबीयत नहीं ठीक है। आप सभी को कल वाले ब्लॉग मैंने बताया था कि आरोही की थोड़ी सी तबीयत नहीं ठीक है। तो आज हम यहाँ पर लेटे हैं अपनी ननद जी के साथ में। तो हम आरोही और हमारी ननद जी और आरोही के पापा अकेले ही नए वाले रूम में लेटे हैं। तो यहाँ पर आरोही को मैंने कहा कि पानी पिला देते हैं, क्योंकि इसको हल्की सी खांसी भी आ रही थी और जैसे ही हम पंखा चला रहे थे तब थोड़ी सी ज़्यादा खांसी आने लगती है। तो इसी वजह से मैंने पंखा भी बंद कर रखा है। हम लोग पंखा है जो हाथ वाला है वही डुला रहे हैं, क्योंकि गर्मी भी हो रही थी। कभी-कभी रात में भी गर्मी हो जाती है और कभी-कभी तो ठंडा मौसम रहता है। तो आज थोड़ी सी रात में गर्मी भी थी। तो अब हो चुकी है सुबह। तो आप सभी को गुड मॉर्निंग। और यहाँ पर आ चुके हैं बंदर। हम आ नहीं पाए उससे पहले ही बहुत सारे बंदर यहाँ पर आ चुके थे और यहीं पर बैठे थे छत पर, जो कि ये पड़ोस वाली जो छत है वहीं पर सारे बंदर बैठे हैं। तो यहाँ पर हमें करनी है सुबह की साफ़ सफाई और chulhe ki putai. तो जो भी लकड़ी कंडा इधर रखा है उसको पहले मैंने कहा संभाल कर रख देते हैं, क्योंकि कंडे जो हैं इनमें बहुत ज़्यादा कूड़ा निकल आता है। तो फिर अगर इतने टाइम छोड़ दो फिर पूरा दिन ऐसा ही रहता है, फिर अच्छे से साफ़ सफाई नहीं हो पाती है। तो मैंने कहा चलो जो कंडा है वो मैंने कर दिए हैं बोरी में और लकड़ियाँ भी साइड में कर दी हैं। तो यहाँ पर पहले झाड़ू लगा देते हैं और राख तो मैंने शाम को ही कर दी थी बरोसी में। बस यहाँ की साफ़ सफाई जो है ना कि झाड़ू लगाना है और chulhe ki putai करनी है। तो बस फटाफट से यहाँ की सफाई कर देंगे और पुताई कर देंगे। और शायद मैंने नीचे की अभी साफ़ सफाई की है शायद, और थोड़ी बहुत अभी बाकी भी है, क्योंकि घर में मैंने शायद झाड़ू लगा दिया था और उसके बाद में बस छत पर आ गए थे। तो यहाँ पर जो कूड़ा है वो साइड में हम लगा देंगे और बस जल्दी से पुताई कर देंगे। और आरोही अभी लेटी है क्योंकि रात में बिल्कुल भी नहीं सो पाई और सो तो हम लोग भी नहीं पाए हैं, क्योंकि बारह बजे से ही आरोही की तबीयत बिगड़ गई थी। और पता नहीं आरोही को क्यों इतनी जल्दी जल्दी से खांसी आने लगती है और तबीयत इसकी बिगड़ जाती है। तो आज हम फिर इसके लिए दवाई भी लेने के लिए जाएंगे फिर से। वैसे तो दवाई तो थी वो वाली मैंने इसको खिलाई थी रात को ही, लेकिन कुछ भी फ़ायदा नहीं हुआ है। तो अभी थोड़ी देर के लिए खांसी बंद हो गई थी तो आरोही सो गई है, थोड़ा सा बुखार भी हल्का हो गया था।
तो मैंने कहा जो भी सुबह के काम है वो जल्दी जल्दी से ख़त्म कर लेते हैं, उसके बाद में हम आरोही के पापा के ही साथ में निकल जाएंगे। और दिन में तो कुछ भी इसको दिक्कत नहीं थी और ना ही दिन में ज़्यादा दिक्कत होती है, लेकिन रात को एकदम से इसकी तबीयत बिगड़ने लगती है। कभी तो खांसी बहुत तेज़ आने लगती है, कभी तो बुखार आ जाता है, तो कुछ इस तरीके की इसकी तबीयत रहती है। तो यहाँ पर मैंने कर दी है chulhe ki putai और उसके बाद में नहा लिए हैं, पूजा हो चुकी है और अब बना लेते हैं खाना। तो यहाँ पर हम आ गए थे भगोने में राखी लगाने के लिए, जो कि लेई लगाने के लिए। तो आज हम भगोने में ही सब्ज़ी बनाएंगे। वैसे तो ज़्यादा हम कढ़ाई में सब्ज़ी बनाते हैं, लेकिन आज भी हम भगोने में फिर सोयाबीन की बड़ी बनाएंगे। तो यहाँ पर अच्छे से इसमें राख लगा लेते हैं, जिससे हमारा ज़्यादा भगोना जलेगा नहीं और जल्दी भी थोड़ी हो जाती है, क्योंकि भगोने में एकदम से बंधी आंच लगती है। और आलू नहीं डालेंगे, सिर्फ सोयाबीन की बड़ी ही बनाएंगे। तो मसाले भी पीस कर ले आए हैं और यहाँ पर पहले सोयाबीन की बड़ी को अच्छे से फ्राई कर लेंगे, लेकिन जिस तरीके से कढ़ाई में फ्राई हो जाती हैं वैसे इसमें भगोने में सोयाबीन की बड़ी फ्राई नहीं हो पाती हैं, इसमें चपक जाती हैं नीचे की साइड में। जबकि मैंने पूरे में तेल भी कर लिया था इस तरीके से कि सोयाबीन की बड़ी इसमें नीचे की साइड में ना चपके, लेकिन फिर भी बहुत सारी चपक गई थी, तो उतने अच्छे से फ्राई नहीं हो पाई थी सोयाबीन की बड़ी। और थोड़ा सा ही रसा बनाएंगे, गाढ़ी गाढ़ी सोयाबीन की बड़ी बना लेंगे और साथ में रोटियां सेकेंगे। और आरोही तब तक उठ गई थी तो मैंने उसको तैयार कर दिया है, क्योंकि नहलाया नहीं है, ले जाएंगे हम दवाई के लिए। और हम भी तैयार हो चुके हैं, जैसे ही आरोही के पापा तैयार हो जाएंगे तो साथ में ही हम लोग निकल जाएंगे। और आरोही के पापा आज थोड़ी सी साफ़ सफाई में लगे हैं, क्योंकि वो बोल रहे थे रात के समय में कि यहाँ पर थोड़ी सी गंदगी रहती है, शायद जो पर्दे लगे हैं उन पर धूल मिट्टी बैठ गई है, तो पंखा जब भी चलाते हैं तब ज़्यादा आरोही को खांसी आती है, तो पंखे के साथ में धूल मिट्टी उड़ने लगती है, तो इसी वजह से आरोही को खांसी आ रही है। तो वहाँ से हम फिर चले भी आए थे, क्योंकि आरोही के पापा भी बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे और थोड़ा सा गुस्सा भी कर रहे थे कि जो है ना कि दिन में इसको खांसी नहीं आती है, और हम भी बोलते हैं कि इसको दिन में बिल्कुल भी खांसी वाँसी नहीं आती है और ये खेलती रहती है पूरा दिन, और रात के समय में खांसी आने लगती है हल्की सी। और फिर जो है ना कि बच्चे अगर थोड़ा सा भी परेशान हो जाते हैं रात के समय में, फिर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, ना तो नींद आती है और चिंता सी हो जाती है। तो इसी वजह से वो वहाँ की थोड़ी बहुत जो भी साफ़ सफाई है वो कर रहे हैं। और पर्दे भी निकाल दिए थे, पर्दे भी आरोही के पापा ने अच्छे से धुल दिए थे। तो हम तो लगे थे खाना बनाने में, तब तक आरोही के पापा ने पर्दे और जो भी बिस्तर वहाँ पर थे वो सारे हटा दिए थे और पर्दे भी धुलकर डाल दिए थे। और अभी मैंने कहा कि हम तब तक खाना बना लेते हैं, क्योंकि वो तो थोड़े बहुत काम देख लेंगे और थोड़े बहुत जो भी काम रह जाएंगे वो हम बाद में कर लेंगे।
और यहाँ पर मैंने धुल कर रखे थे बर्तन, तो सारे बर्तन सेट करके रख देते हैं। बहुत सारे बर्तन रखे थे यहाँ पर और जल्दी की वजह से मैंने यहीं पर तसले में ही भर कर रख दिए थे। तो मैंने कहा जैसे ही टाइम मिलेगा तो सारे बर्तन हम अच्छे से सेट करके रख देंगे। और यहाँ पर बस मैंने बर्तन रख दिए हैं और उसके बाद में आ गए थे यहाँ पर नए वाले रूम में। तो यहाँ पर आरोही के पापा विंडो की सफाई कर रहे हैं, <laughs> क्योंकि आप सभी को बताया था मैंने कि यहाँ के जो पर्दे लगे थे वो निकाल कर इन्होंने शायद धुल कर डाल दिए हैं। और बिस्तर सारे अभी हटाने हैं, अभी अंदर की भी साफ़ सफाई करनी है। कूलर और जितने भी पर्दे लगे हैं और जो भी चीज़ें यहाँ पर रखी हैं वो सारी आज साफ़ सफाई इन्होंने अच्छे से की थी। और थोड़ा बहुत जो भी सामान था वो मैंने हटा कर रख दिया था अच्छे से, क्योंकि इनके लिए भी बहुत सारे काम हो जाते हैं और अभी दुकान पर भी जाना है, थोड़े बहुत काम घर में भी देखने होते हैं। तो मैंने कहा चलो थोड़ी बहुत हेल्प करा देते हैं। और यहाँ पर जो भी चीज़ें नीचे रखी हैं तखत के, वो सारा सामान हम ऊपर टाँड़ पर रख रहे हैं। लेकिन फिर आरोही के पापा ने टाँड़ भी खाली करवा दिया था, टाँड़ को भी अच्छे से धुला था। तो तब तक के लिए तो मैंने ऊपर ही सारी चीज़ें रख दी थी, क्योंकि ये बोल रहे थे कि नीचे से फर्श को धुलना है। और यहाँ पर जो भी एक पुट्ठा भी रखा था अलमारी का, तो वो पुट्ठा भी इन्होंने बाहर रख दिया है। वो ये ले जाएंगे दुकान पर, वहाँ से जो है ना कि बेच देंगे उसको। तो इधर साइड में मैंने सामान तब तक के लिए रख दिया है और जो भी फालतू का सामान है वो हम हटा देंगे यहाँ से। जो भी ज़रूरत वाली चीज़ें हैं वही सारी चीज़ें हम यहाँ पर रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा धूल मिट्टी अंदर आती है रूम में। वैसे तो वहाँ घर पर इतनी ज़्यादा नहीं आती है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा आती है। जबकि हम दूसरे तीसरे दिन अच्छे से नीचे से झाड़ू भी लगा लेते हैं, फिर भी इतनी ज़्यादा धूल मिट्टी निकली थी, इतना गंदा पानी यहाँ से निकला था कि आप सभी को क्या ही बताएं। उतने समय हमने ब्लॉग कुछ भी नहीं यहाँ का बना पाया था, क्योंकि हम शायद किसी काम में लगे थे। तो आरोही के पापा ही बोल रहे थे कि बहुत ज़्यादा गंदगी निकली थी। और इधर आरोही के पापा अंदर से सफाई करने के लिए आए थे विंडो की, तो अंदर से अच्छे से सफाई कर ली है। और जो भी चीज़ें यहाँ पर टाँड़ पर ये रखी हैं, ये जो मैंने यहाँ पर प्लाई वाले दरवाजे में ये जो सनमाइका लगवाई थी वो भी पूरी तरह से ख़राब हो गई है। काफ़ी दिनों की हमने संभाल कर रखी थी कि कुछ ना कुछ चीज़ें हम बनवाएंगे उसी में इसको लगवा देंगे, लेकिन नहीं लगवा पाई, बनवा ही नहीं पाई, तो लगवाना तो दूर की बात है। तो ये पूरी तरह से ख़राब हो गई है। तो यहाँ का सारा सामान आरोही के पापा ने हटा दिया है और थोड़ी बहुत चीज़ें अभी इस साइड में रख दी हैं, क्योंकि जो भी चीज़ें ज़रूरत वाली हैं वही हम रखेंगे। और यहाँ पर अच्छे से आरोही के पापा ने पूरा टाँड़ पानी से दो तीन बार अच्छे से धुला था, पूरी धूल मिट्टी हट गई थी यहाँ की। और अब जो है ना कि हम मैंने शायद होली पर यहाँ टाँड़ की साफ़ सफाई की थी, वो भी ऐसे ही हल्की फुल्की की थी, ऐसे ही थोड़ा सा गीले कपड़े से पोंछ दिया था टाँड़ को, अच्छे से नहीं कर पाई थी। लेकिन इस बार आरोही के पापा ने बहुत ही अच्छे से साफ़ सफाई की है। और।
आज रविवार का दिन था तो इसी इसी वजह से आरोही के पापा ने कहा थोड़ी देरी में चलेंगे दुकान पर, तो तुमको भी साथ में ले चलेंगे, आरोही भी जाएगी तो इसकी दवाई भी दिलवा देंगे। तो मैंने कहा चलो ठीक है। तब तक आरोही के पापा ने ये सारे काम कर दिए थे। और यहाँ पर भीग रहे हैं कपड़े जो कि पर्दे धुल चुके हैं, तो आरोही के पापा ने यहीं पर टांग दिए हैं। और यहाँ अंदर भी आरोही के पापा ने अच्छे से फर्श को धुल दिया है और स्टूल को भी धुल दिया है, अच्छे से पूरे कमरे को धुल दिया है। और अब यहाँ पर बिल्कुल भी धूल मिट्टी नहीं है, लेकिन अब आगे ना हो बस यही है। अगर आगे फिर से हो जाएगी फिर फिर से वही हाल हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी फर्श हमारी अच्छे से सूखी नहीं है तो जल्दी से सूख जाएगी। उसके बाद में जो भी सामान इधर उधर मैंने रखा है वो सारा सामान यहाँ पर अच्छे से सेट करके रख देंगे। और इधर अभी बाहर की साइड में भी यहाँ पर आरोही के पापा ने नहीं धुला था, अभी कूलर साफ़ करना था, तो इन्होंने कहा कि कूलर साफ़ करके रख देते हैं। उसके बाद में फिर नहा धोकर और खाना पीना खाकर हम लोग चले गए थे दवाई लेने के लिए। और आरोही के आरोही के पापा के साथ में ही गए थे और वो छोड़ कर भी गए हैं। और इधर आरोही बोल रही थी कि मम्मा हम बहुत ज़्यादा थक गए हैं, तो ये आते ही लेट गई थी। और इधर इसको दवाई हम पिला देते हैं क्योंकि खांसी वाली दवाई सबसे ज़रूरी है इसको पिलानी। तो तीन टाइम है खांसी वाली और एक दूसरी दूसरी जो दवाई लेकर आए हैं वो लेकर आए हैं इसके पेट के लिए। इसके पेट में भी कभी-कभी दर्द होने लगता है और कुछ ना कुछ इसके दिक्कत बनी रहती है और अब की बार ही बनी रहती है, पहले तो कभी नहीं कुछ भी दिक्कत थी। तो अब अच्छे से इसकी रोज़ ही जो है ना कि इसको दिखवा देंगे डॉक्टर के पास में। वैसे जहाँ से हम दवाई लाते हैं वो डॉक्टर तो अच्छे हैं, हम शुरू से ही आरोही के लिए वहीं से दवाई लेकर आते हैं। और इधर फिर आप सभी से हम मिले हैं लगभग शाम के छः बजे के टाइम, थोड़ा बहुत अंधेरा हो गया है बाहर की साइड में। तो यहाँ पर जो पर्दे हैं, पर्दे तो काफ़ी टाइम हो गया था सूख गए थे। हम जब गए थे दवाई लेने के लिए तभी सूख गए थे। तो मैंने कहा चलो ये पर्दे जो हैं लगा देते हैं, नहीं तो फिर से धूल मिट्टी आना शुरू हो जाएगी। और पर्दे लगाना बहुत ही ज़रूरी है। और तब तक के लिए मैंने सुबह से यहाँ पर जो बिस्तर था हल्का वाला वही मैंने डाल दिया था कि धूल मिट्टी अंदर ना आए। यहाँ पर विंडो से बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी आ जाती है, तो इसमें अब खिड़की लगवाना बहुत ही ज़रूरी है। अगर खिड़की नहीं लगवाएंगे तब तक बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी अंदर कमरे में आएगी। तो यहाँ पर बस लगा देते हैं पर्दे। और अभी हमारा खाना भी बनाना है, तो इसके बाद में अभी हम चलेंगे पहले बगिया, क्योंकि आरोही गई है खेत पर। आरोही की जैसे ही तबीयत ठीक होती है निकल जाती है घूमने के लिए। <laughs> तो गई है बुआ के साथ में घूमने के लिए, तबीयत ठीक थी तो बुआ गई हैं और पापा गए हैं और दीदी के बच्चे भी गए हैं, तो उन्हीं के साथ में गई थी खेत पर। तो अभी चलेंगे, देखते हैं कि कितने टाइम आएगी, पता करके आते हैं कि आ, आ रही है आरोही या नहीं अभी आ रही है। काफ़ी टाइम हो गया था।
तो यहाँ पर थोड़ा सा सामान जो ख़ास ख़ास सामान है वो मैंने टाड़ में एक साइड में कोने में लगा दिया है कि यहीं पर रखा रहेगा जो भी ज़रूरत वाली चीज़ें हैं।
आरोही खेत से आ गई हैं, ये खेत पर गई थी, यस है मानवी। और अम्मा नहीं आए रहे, अम्मा नहीं आए रहे, यहाँ आवो, यहाँ आवो। नन्हे बोलते रहे बहुत, तुमने अमिया खाई, अमिया खाई, यहाँ आवो, यहाँ इसमें लाई मेरे लिए, मेरे लिए लाई, देखें। अब तुमने खाई फिर कहाँ से लाई ना ये कहो हैं, लाई ना। ये देखो खांसी आ रही है आरोही को, खांसी आओ तो तो तुमने अमिया बहुत खाई है। तो अंधेरा हो चुका है, अभी हम लोग भैंस लेकर चलेंगे। हमारी ननद जी अभी आ रही हैं और आरोही भी खेत से अब आ गई है, बुआ भी आती ही होंगी। काफ़ी अंधेरा हो गया है। नन्हे अमिया लिया है। तो सभी बच्चे खेत से आ गए हैं और आज हम भी खेत पर जाने वाले थे पर फिर नहीं जा पाए। अभी खाना भी बनाना है, काफ़ी टाइम हो गया है। आज देरी हो गई है खाना बनाने की क्योंकि अभी सब्जी नहीं आई है बाज़ार से। तो अभी पापा गए हैं और आरोही के पापा भी नहीं आए हैं सब्जी लेकर। तो जब आएंगे तब हम खाना बनाएंगे और अभी पहले भैंस लेकर चलेंगे। तो इधर खड़े हैं बच्चे और ये बच्चे काफ़ी टाइम से हमारा पीछा कर रहे हैं क्योंकि वीडियो हमको बनाते हुए देख लिया था। तो ये बच्चे खड़े हैं यहाँ। ये बन गो तुम्हारो वीडियो। का करते मानवे, का हुई गो? घरे चलो, घर चलो, हाथ पैर धोबो चले, है नहीं धोइयो, हाँ जाओ करे, चलो।
और बगिया से आने के बाद में लग गए थे खाना बनाने में। तो खाना हमारा बन चुका है और सभी ने खाना खा भी लिया है। उसके बाद में हम बैठ गए हैं बर्तन धुलने के लिए। तो ढेर सारे बर्तन इकट्ठा हो गए हैं, थोड़े से बर्तन दोपहरी के भी पड़े थे तो मैंने कहा चलो साथ में ही सारे बर्तन धुल कर रख देंगे। तो यहाँ पर मैंने कहा चलो जल्दी जल्दी से हम मांज कर रख देते हैं। और तब तक हमारी ननद जी आ गई थी हमारी हेल्प कराने के लिए। तो उन्होंने जल्दी जल्दी से बस सारे बर्तन धुल कर रख दिए थे क्योंकि काफ़ी टाइम भी हो चुका था। और आरोही बोल रही थी कि मम्मा चलो जल्दी से लेटने के लिए, तो आज हम लोग लेटेंगे छत पर क्योंकि यहाँ पर पंखा चलाने से आरोही को खांसी आने लगती है। तो आज मैंने कहा चलो छत पर ही लेटेंगे, वहाँ पर पंखा चलाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वैसे भी वहाँ पर पंखा चल भी नहीं पाएगा और वहाँ पर छत पर थोड़ा सा ठंडा मौसम रहता है, तो वहीं पर हम सभी लोग लेटेंगे।
और इधर हमारी ननद जी आ गई थी बर्तन धुलवाने के लिए। और एक हमारी दीदी कई दिनों से कमेंट कर रही हैं कि आप एक ही साड़ी में रोज़ रोज़ ब्लॉग बनाती हो, आपके ब्लॉग देख देख कर वही साड़ी में हम तंग आ चुके हैं। तो जी दीदी, हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास इतनी सारी साड़ियाँ नहीं हैं कि हम रोज़ रोज़ बदल बदल कर पहने। वैसे हमारे पास आप सभी ने देखी हैं, साड़ी रखी हैं, लेकिन रोज़ रोज़ हम वो साड़ी नहीं पहन सकते हैं। कभी कभी पहन लेते हैं जब मन होता है। रोज़ रोज़ हम लोग चूल्हे के पास में बैठकर खाना बनाते हैं। जब आप लोग शहर में रहते हो सभी लोग, तो आप लोग गैस पर खाना बनाते हो तो साड़ी या कपड़ा जलने का डर नहीं रहता है, लेकिन हमारे यहाँ कपड़ा जलने का बहुत ज़्यादा डर रहता है। और आप सभी से मिलेंगे कल के ब्लॉग में। आज के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते, अपना बहुत ही ख्याल रखिएगा।